Hello everyone, तो इस वीडियो में हम समझेंगे FBlock Elements के कुछ questions तो अगर आपको इस वीडियो पसंद आ है तो please like, share and subscribe to my channel और अगर आपको कोई भी डाउट है तो please comment box में आप पूछिये मुझसे Thank you for तो देखिए पहला question क्या है? पहला question है हमसे पूछा गया तो इन सभी options में से कौन सा ऐसा configuration है जो कि आपको FBlock Elements में कभी भी देखने को नहीं मिलता है तो चलिए इसको जानने के लिए FBlock Elements के configurations देखते हैं आईए तो देखिए यहाँ पर यह आप देख सकते हो configuration of FBlock Elements और यह आपकी NCRT book है तो यहाँ पर आप देखेंगे तो देखें लेंथेनम तो लेंथेनॉइड नहीं होता है ठीक है FBlock में यह नहीं आता है यह कहाता है D Block में आता है ठीक है अब FBlock की बात करें तो यह देखिए 58 से 71 यह होता है Lengthenoids और इसी तरह से यह आप देख सकते हो Actinium यह तो D Block में आता है और इसके बाद यह जितने भी Elements है Thorium 90 से लेकर 103 Atomic Number तक यह होता है Actinoids ठीक है तो हमसे Question में क्या पुछा था कि N-2F ठीक है तो F वाल अगर देखे हैं हम Actinoids में तो F2 आपको देखने को मिल रहा है F3 देखने को मिल रहा है F4, F5 नहीं मिल रहा है F7, F6, F9, F10, F11, F12, F13, F14 है ना तो अगर Actinoids में देखे हैं तो कौन सा नहीं मिला है तो Actinoids में हमको नहीं मिला है F5 और हमारा F8 खीक है तो Actinoids के बाद में आप चलते हैं Lengthinoids को देखते हैं तो देखिए अब हम F5 और F8 Lengthinoids में चेक करेंगे क्योंकि बागी सब तो हमको Actinoids में मिल गए है और overall हमको कहा देखना Flock में है तो हम दोनों में देख रहे है Lengthinoids में है तो अगर हम Lengthinoids में देखे हैं तो F5 देखिए यह मिल रहा है हमको Prometheum में अब F8 अगर देखें तो हमको F8 यहां पर कहीं भी नहीं मिल रहा है और कहीं नहीं मिल रहा है इसका मतलब F8 ऐसा Configuration हमको मिला है Actinoids और Lengthinoids दोनों में जहां पर F8 नहीं होता है तो हमारा जो answer होगा वो क्या होगा चलिए N-2 F8 तो यहां पर अब देख सकते हो N-2 F8 यह हमारा answer आ चुका है क्योंकि हमसे पूछा था Lengthinoids और Actinoids दोनों के लिए क्योंकि F Block Elements लिखा है ना मतलब हम दोनों को चेक करेंगे Lengthinoids और Actinoids दोनों को तो चलिए अब देखते हैं Question No.2 तो Question No.2 क्या बोल रहा है हमसे Number of Electrons in Anti-Penultimate Shell अब देखें Anti-Penultimate Shell को और क्या बोला जाता है इसको बोला जाता है Pre-Penultimate Shell क्या बोला जाता है Pre-Penultimate Shell भी इसको बोला जाता है कुछ भी लिखा हो आप सेम समझेंगे अब देखिए Anti-Penultimate Shell का मतलब क्या होता है N-2 अगर मैं N बोल रहा हूँ मेरी Ultimate Shell या फिर Valence Shell ठीक है तो Valence Shell हो गई N और N-1 को क्या बोलते हैं हम लोग Penultimate Shell क्या बोलते है Penultimate Shell ठीक है बच्चों अब हमको Anti-Penultimate Shell बोला है इसका मतलब Pre-Penultimate Shell तो देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है हमसे हमसे बोला जा रहा है कि कितने Electrons होते हैं F-Block Elements में Anti-Penultimate Shell में ठीक है तो चलिए सबसे पहले तो हम क्या करेंगे F-Block के जो Elements है इनका General Configuration क्या होता है तो F-Block के Elements का General Configuration होता है N-2 F-1214 और यहाँ पर N-1 D-021 और N-2 ठीक है This is the General Configuration और यहाँ पर क्या होती है आपकी यहाँ पर हो जाती है Noble Gas ठीक है बच्चों तो यह तो हो गई आपकी Configuration की बात ठीक है अब हमसे पूछा है कि N-2 में कितने Electrons हैं ठीक है अब यहाँ पर इन्हों ने F-Subshell नहीं कहा है ठीक है आपसे सिर्फ इसका नहीं पूछा है ठीक है आपको Overall Configuration में N-2 के अंदर कितने Electrons है अब देखिए यहाँ पर हमसे Question में क्या कहा गया था हमसे कहा गया था Anti-Penalty-Mate Shell तो देखिए Anti-Penalty-Mate Shell मतलब N-2 पर मैं Focus करूँगा तो देखिए N-2 F में पहुचने से पहले N-2 S में 2 Electrons आए होंगे ठीक है और N-2 में ही P में 6 Electrons आए होंगे ठीक है इसके पहले N-2 D में 10 Electrons आए होंगे और उसके बाद N-2 F में vary कर रहे है Electrons 1 से लेकर कितना 14 तक ठीक है बच्चों अब देखिए यह हम अगर इसको add करें क्योंकि Question में यही पूछा है कि Flock में Total कितने होंगे तो 2 हमेशा रहेंगे 6 हमेशा रहेंगे और आपका 10 भी हमेशा रहेगा ठीक है तो यह कितना हो गया यह हो गया आपका 18 प्लस 1 से लेकर कितना 14 यह अभी देखा हमने ठीक है तो 1 का मतलब कितना हो गया 19 और Maximum क्या हो गया 18 प्लस 14 32 हो गया अब देखिए अभी हमने Question No.1 में देखा था कि N-2 F8 कभी भी नहीं आता है और कभी भी नहीं आता है तो इन में कभी भी 8 नहीं आएगा नहीं आएगा तो 18 प्लस 8 कभी भी नहीं आएगा मतलब यह जो मैंने Range लिखी है इसमें एक exception है वो क्या है 26 अगर आपको Option में दे रखा हो कि Accept जैसे यहां दे रखा है तो हम इसको टिक कर देंगे अगर ऐसा option नहीं दे रखा हो इतना नहीं लिखा हो तब भी हम 19 to 32 समझेंगे कि यहीं हमारा correct answer है तो आप accordingly अंदाजा आप लगा के answer को टिक कर सकते हैं तो चलिए अब देखते हैं question number 3 Question 3 क्या बोल रहा है हम से electronic configuration of gadolinium is यह आपको given है अब क्या बोचा है its atomic number will be तो काफी आसान सा question है यह देखिए अब आप सोचेंगे कि क्यों बोल रहा हूं मैं आसान देखिए जिनान हमको पता है एक noble guess है और noble guess है तो इसका atomic number हमको पता है 54 तो 54 और यहाँ पर 7, 1 और 2 मतलब 8 और 2, 10 7, 1, 8 और 2, 10 तो यह हो गया 10 और 54 एड़ कर दोगे ओके बच्चों तो 54 और 10 कितना हो गया 64 तो यहाँ पर हमको answer मिल जाता है option B चलिए अब देखते है next question तो प्यारे बच्चों अब देखते है हमारा next question which is not a lengthenoid ओके तो देखिए यह question मैंने क्यों डाला है क्योंकि यहाँ पर आपको मैं बताना चाहता हूँ कि lengthenum जो होता है यह lengthenoid नहीं होता है ओके तो आप हमेशे याद रखेंगे क्यों कि इसमें बच्चे confused होते हैं तो हमेशे याद रखना है lengthenum is not a lengthenoid ओके तो answer क्या होगा D चलिए अब देखते हैं मारा आकरी question इस video का क्या पूछ रहा है general configuration of f block elements तो देखिए अभी मैंने आपको question number 2 में भी बताया था कि general configuration of f block elements क्या होती है तो वो होती है option a n-2 f1 to 14 n-1 d 0 to 1 ns2 तो उमीद करता हूँ आपको यह video पसंद आया अगर आपको यह video पसंद आया तो please like the video share with your friends and subscribe to my channel thank you for watching all the best bye bye